नमस्कार बॉस वागते आप सभी का आपके साथ में हूं मम्ता तिवारी शुरवात इस बुलिटिन की करते हैं राजस्थान का दस्वी का रिजल्ट जारी हो गया है और सबसे अधिक 99.6-7 प्रतिशत अंक लाकर बूंदी की निधी जैन ने पूरे प्रदेश में टॉप किया है सिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने निधी को शुप कामनाई दे कर उनके सुनेरे भविश्य के कामना की है और राजकी अबालिका उच्चमाद में विध्याले अलोधन बूंदी में पढ़ने वाली बालिका ने 600 में से 598 रंक लाकर पहला स्थान हासिल किया है निधी नियमित रूप से 7-8 घंट ये पढ़ाई करती थी निधी जैन अपनी सफलता कश्रय अपने माता पिता और गुरुजनों को दिया है निधी जैन आगे इंजूनियर बना चाहती है आपको बता दे कि दो साल पहले निधी ने अपनी मा को कोरोना में गमा दिया था और इसके निधी जैन अपने छोटे भाई लक्ष को संभालते हुए प्रदेश में परचम लेराया है करें परदेश में तोकर बनने में इस तान सब्सक्राइब करते हैं कि आप इसको देना चाहिए पीचर्स को पैरेंट इसको और प्रद्ट करते हैं आप इसको पर दो कितने कर दितक पड़ाई करते ते इस खुल की बाजोबी टायम लेता तो आगे जाके क्या बनना इसमें जो आपके आपके मातारी का भी देहांत हो गया था तो अपने अपने मनोबल को बनाई रखा तो ये बड़ी मुश्किर्स के समय में आप निकल करके तो क्या करना है तो पापा ने सपोर्ट किया तीचर्स ने स्कुर में बहुत चात दिया इसकी वज़े से तो आगे ज मेरे बिटे को देना जाओंगा क्योंकि मेरे बिटे मेरे को गर हुए तो पूरे रास्तान में मेरा नाम मम्मी पापा का और पूरे परिवार गरोसन किया मम्मी के एक्सपार वाद साल वर तक अकली रही फिर उस पसकिसित्थी में आर्ड़ी भी टोप करी उसके बाद कोड़ रहा आगे क्या बनना चाहते हैं इसके लिए इसको जो बनना चाहिए हम करवाइगे तो शिक्षा मंतर जी ने भी बढ़ाई दी है तो आगे पढ़ाई जारे रखेंगे जितने हमसे कोशित हो सके अगे जितना बढ़ना चाहिए उतना बढ़ाएंगे एक बात प्राइबेट विद्यालों को पचाड़कर सरकारी विद्यालों अपने सेस्ता सागित की लाजंदर इस दाने कि क्या जैसे जैने ये सरकारी इस तोलों के जो मान बढ़ाया क्या करना है निश्चित रुखते लि